नमस्कार, मेरा नाम है आयुष और आप मेरे साथ देख रहे हैं Swaraj Media Network. इस वक्त हम मौजूद हैं बाहरी उत्तरी दिल्ली के bawana क्षेत्र में, जहां के सेक्टर तीन में स्थित एक factory में आग लगने की घटना सामने आई है। मैं आपको पीछे दिखाना चाहूँगा कि ये आग इतनी भयंकर तरीके से लगी थी कि पूरी factory जलकर खाक हो गई है, अंदर कुछ भी नहीं बचा है और जो दीवारें हैं वह बुरी तरीके से काली पड़ चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बाहर ग्रिल लगाई गई थी, जो बाहर ईंटें थी, वो भी टूट टूट कर जो अंदर मसाला था वो सब टूट कर, टाइलें टूट कर बाहर की तरफ को गिर चुकी हैं। मैं आपको थोड़ा अंदर की तरफ ले जाकर दिखाना चाहूँगा कि अंदर जो भी सामान था सब कुछ जल चुका है। factory के अंदर इस वक्त कुछ भी नहीं बचा है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि किस तरीके से छत के ऊपर से मलबा गिरा हुआ है नीचे और यहाँ पर इस समय सीलिंग कर दी गई है ताकि कोई भी अंदर ना जाए। पूरे factory को इस समय सील कर दिया गया है क्योंकि अंदर जाने में भी खतरा इस समय बहुत भयंकर तरीके से बना हुआ है कि इसके और भी अंदर मलबा गिरने के चांसेस अभी भी बरकरार हैं। मैं आपको सामने दिखाना चाहूँगा कि ये आप यहाँ पे देख सकते हैं जो अंदर कर्मचारी काम कर रहे थे उनकी वाहन यहाँ पर खड़े थे, उनकी बाइक यहाँ पर खड़ी थी और ये बुरी तरीके से जल चुकी हैं। इस बाइक को आप देख सकते हैं, इसमें अब कुछ भी नहीं बचा है। बाइक का इंजन, बाइक की टंकी पूरी तरीके से जल गई है यहाँ पर आप। और हमें साथ-साथ ये भी खबर सुनने में आई है कि तीन श्रमिक जो इस factory में काम करते थे वो तीनों भी बुरी तरीके से झुलस गए हैं और तीनों इस समय अस-, वो पास के ही अस्पताल में भर्ती हैं और उनके बचने की जो है सिर्फ इस समय दुआ की जा रही है। सामने वाले पेड़ में भी बुरी तरीके से आग लग चुकी है, पेड़ के सारे पत्ते जल गए हैं। ये आग इतनी भयंकर थी, शाम के वक्त ये लगी कि मौके पर ही दमकल की कई गाड़ियाँ आई और इस आग को बुझाने में लग गई। आग को तकरीबन रात के ग्यारह बजे के करीब तक बुझा दिया गया था, परंतु उसके बाद का भी कूलिंग का प्रोसेस सुबह तक चलता रहा। इतनी भीषण ये आग थी। मैं आपको दिखाऊंगा कि साथ वाली जो factory है यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रही थी और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लकड़ी का फ्रेम लगाया हुआ था और इसकी उस आग जो इतनी भयंकर थी वो साथ वाली दीवार पर भी लग गई थी और एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता था अगर इस लकड़ी के थ्रू ये आग साथ वाले मकान में भी फैल जाती। पीछे आप देखेंगे कि यहाँ पर एक बिजली का ट्रांसफार्मर है, तारों से अगर ये आग इस ट्रांसफार्मर तक फैल तो एक बहुत बड़ा हादसे को ये रूप दे सकती थी, परंतु इस समय ऐसा कोई भी हादसा यहाँ पर नहीं हुआ। आसपास आग फैलने की कोई भी खबर, कोई भी निशान सामने नहीं है। जो भी आग लगी केवल इसी factory में ये आग लगी थी और ये इसी तक सिमट कर रह गई। दमकल की गाड़ियों ने बहुत ही मशक्क़त से इस आग पर काबू पाया, वरना इस आग को फैलने से रोक पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता, बहुत कठिन हो जाता। ये आप मेरे पीछे इस समय देख सकते हैं कि ये जो लोहे का फ्रेम है, यहाँ नीचे भी लोहे के गेट, लोहे के फ्रेम गिरे हुए पड़े हैं। बताया जा रहा है कि आग लगने की वजह से ये लोहे के फ्रेम गिर गए थे, गलकर इसका जो पीछे लोहा है ये सब ग-, गल गया और ये सामने आकर ज़मीन पर आ पड़े। उस वक्त यहाँ पर कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं था क्योंकि आग लगी हुई थी, लोग इसे दूरी बनाकर रख रहे थे। इस वजह से इसके गिरने की वजह से कोई भी हादसा नहीं हुआ। आप ये देख सकते हैं कि एक ये लोहे का गेट यहाँ पर हुआ करता था इस factory के सामने, वो गेट यहाँ पर टूट के गिर चुका है। मेरे पीछे इस वक्त जितने भी आपको जगह दिख रही है, जहाँ तक हम कैमरे से दिखा पा रहे हैं, ये पूरा bawana सेक्टर थ्री का इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ पर केवल और केवल सिर्फ इंडस्ट्रीज़, केवल यहाँ पर उद्योग का काम होता है। इसके अलावा कोई भी रिहायशी इलाका तो नहीं है। सर आपका नाम?
मुलायम कुमार।
आप यहीं bawana में ही काम करते हैं?
जी, कबाड़ी का काम करते हैं।
तो ये हाद जो ये हादसा हुआ, जब ये आग लगी, ये कब की बात होगी?
ये जो हो गया कल परसों आग लगा है। वही पूरा लगता है बिजली से लग गया क्या से लगा आग नहीं देखे।
तो कितनी भीषण आग थी?
बहुत भारी, देखिए पूरा फटकरी जला हुआ है।
क्या मांग है प्रशासन से, सरकार से आपकी इसको लेकर?
सरकार से ये जो आग लगा है, जो नुकसान हुआ है, जो सरकार दे दे मुआवजा, और क्या देंगे।
क्योंकि हम देख सकते हैं जैसे आप जैसे श्रमिक लोग हैं, जैसे आप लोग भी यहाँ काम करते हैं, तो तीन लोग यहाँ पर जो थे वो जल गए बुरी तरीके से, उनका इलाज चल रहा है। तो जहाँ पर आप लोग काम करते हैं वहाँ के ऐसे आग रोकने के लिए कोई वहाँ पे है सिक्योरिटी के इंतज़ाम वगैरह अभी तक हो रखे, कहीं देखे आपने?
नहीं सर, ऐसा तो नहीं कहूँ पे है।
तो आपका नाम?
रिंटू।
आप यहीं पर उस समय चाय बना रहे थे जब ये हादसा हुआ?
हाँ।
तो क्या हुआ क्या था, थोड़ा बताइए हमें, दर्श, हमारे दर्शकों को।
हम चाय बेच रहे थे तब ब्लास्ट हुआ था यहाँ पे, सिलेंडर की आवाज़ आई थी।
कितनी भीषण आग लगी होगी, क्या उस समय क्या मंजर रहा होगा?
बहुत तेज़ आग थी।
कोई ऐसी संभावना लोगों के अंदर फंसे रहने की?
दो तीन आदमी थे शायद अंदर, वो लेकिन बाहर निकल आए थे, दो आदमी जल गए।
काफ़ी बुरी तरीके से जले थे सुनने में आया, ऐसा ही हुआ था कि कुछ और कहानी थी?
इतने ही बुरी तरह नहीं जले थे, सिर जल गया एक का, सीना और पैर उर जल गया पूरा। यही
जो एक का सिर जला वो तो गंभीर ही होगा।
हाँ, और वो दूसरे का पैर और सी, सीना उना ना सारा जल गया।
और एक तीसरे आदमी के बारे में आप कुछ बता रहे थे।
वो तीसरी मंजिल से कूद गया था।
अच्छा, तीसरी मंजिल से कूदा वो?
हाँ, लेकिन कुछ हुआ नहीं उसे।
अच्छा, कुछ हुआ नहीं।
नहीं।
दमकल की कितनी गाड़ियाँ यहाँ पर पहुँच गई थी?
यही बारह तेरह पहुंची थी शायद।
बारह तेरह गाड़ियाँ। और कितनी देर में पहुँच गई होंगी?
दस मिनट लगी थी इन्हें।
दस मिनट के अंदर अंदर गाड़ियाँ आ गई थी, क्विक रिस्पॉन्स था।
हाँ।
जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि bawana का इंडस्ट्रियल एरिया का सेक्टर तीन है ये, जहां पर केवल और केवल जहां तक आपकी नज़र जा रही है सिर्फ फैक्ट्रीज़ हैं, सिर्फ इंडस्ट्रीज़ हैं, और यही हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है। इन्हीं से हमारी अर्थव्यवस्था आगे बढ़ती है, आगे चलती है। और यदि यहाँ पर ऐसे भीषण हादसा हो जाता है जो एक factory से दूसरी factory में आग फैलने में आप जानते हैं कि देर नहीं लगती, क्या उसके बाद एक सवालिया निशान प्रशासन के ऊपर नहीं खड़ा होना चाहिए कि ऐसे में भी क्या यहाँ पर नियमित रूप से, जहाँ पर इतनी इंडस्ट्रीज़ हैं, यहाँ पर नियमित रूप से जांच हुई या नहीं?
यदि हाँ तो फिर ऐसा हादसा क्यों हुआ, और यदि नहीं तो मालिक के खिलाफ, factory के मालिक के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी जिससे और factory के मालिकों को सीख मिले कि वो अपनी फैक्ट्रियों में fire डिफ्यूज़न अलार्म जल्द से जल्द लगवाएं, क्योंकि जितना नुकसान मालिक का हुआ है उससे कई ज़्यादा नुकसान उन श्रमिकों का हुआ है जो factory में काम करते थे, जो इस समय ज़िंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। हमारी swaraj media की टीम की प्रशासन से केवल यही मांग है कि नियमित रूप से जांच की जाए और ऐसे लोगों पर बड़ी से बड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए कि ऐसा बड़ा हादसा होने के बाद भी ऐसी घटनाओं को नज़रअंदाज कर देते हैं व लापरवाही बरतते हैं। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Cameraman Aman Pandey के साथ मैं Aayush Sharma और आप देख रहे थे Swaraj Media Network.